नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आप शबी को बता दें कि आपको जान से मारना चाहता है यह एक इंचान इस नाम का इंचान जी दोस्वों दोस्वों हमारी शबात को बुरा बिल्कुल भी मत मानिएगा दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि यही आपकी जुवनकाल की श्रचाई है जिया दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि पिछले कई शमेशे हम आप शबी को श्रचेत कर रहे हैं लेकिन दोस्तों बहुत शारे जातों का इशा प्रशन आता है जो कि दोसों माक्षर पढ़ते हैं कि गुरू जी हमारी उनकाल में प्रिश्योनिया के इसकारण चुए आ रही है कौन सा वहवेक्ति है उसका नाम क्या है जो कि हमारे पीचे पढ़े रहते हैं जिनके कारण हमारी कार्य नहीं बन रहे है जे दोसों तो दोस्तों हम आप शुबिक के शारे शवालों का जवाब आज की वीडियो में देने वाले हैं कि आखिर हुआ कौन सा व्यक्ति है जो कि आपके जान के पीछे पड़े हैं आपको इस दुनिया से हटा देना चाहता है वह चाहता है कि कब आप यहां से चले जाए और वह आप आप शुबिक को बता दें कि जब भी आप अपने जुनकाल में आगे बढ़ते हैं जब भी अपने जुनकाल में आप खुश होते हैं तो दोस्तों इस व्यक्ति को आपकी खुशी देखी नहीं चाहती इसी कारण दोस्तों यह आपको जान से मार देना चाहता है जे दोस्तो ने बहुत वाली बात यहां कि यह आपको नहीं जानता है दोस्तों यह आफके शबसे अपने करीभी लोग है जोने के पास आप बैठेहें उनके शाथ हांसे खेले हैं दोस्तों वेशे ही लोग हैं जो कि आपके शाथ रहकर आपके शाथ छलक रहे हैं दोस्तों आप शिवी को बता दें कि जुनकाल में आप बहुत ही कुछ करना चाहते थे दोस्तों जुनकाल में आप बहुत ही जादा आगे तक जाना चाहते हैं ले रेखों में बनल जाती है जिसे दोस्तों आपको बहुत अनुक्षान होता है और दोस्तों आपशे कर्म रखते हैं दोस्तों आपका किश्मत उतना ही अच्छा है लेकिन दोस्तों आपको एक और एश्राद करना होगा कि दोस्तों इस व्यक्ति को अपने जुनकाल से निकाल कर फैक देना होगा जया दोस्तों तभी दोस्तों आपने जुनकाल में अपने जुनकाल के शारी खुशियों को प्राप्त कर पाएंगे जया दोस्तों आप शुपी को बताते हैं कि आज के वीडियो में हम आपको इस वेक्ति के नाम के बारे में बताएंगे शाति के आप इस वेक्ति को कि शारे प्रश्णों का यश्मी इसमें उत्तर मिलने वाले हैं तो उमने जीवन के महत्पुन्ट शमय निकालकर अज के वीडियो को दोस्ट अंतर देखी दीजेगा दोस्ट वह आप शिवी को दावी के जाता है कि जो भी हमारे उनकाल में शत्रू होते हैं जो भी हमें नुक्षान करने की चाहत रखते हैं जो भी हमारी जुनकाल में हमें खुशने देखना चाहते हैं दोसों यह व्यक्तियों से पीछा छुड़ा ही लेना अच्छा होता है यह व्यक्ति अगर आपको जुनकाल में एक बार धोका दे दे तो उन्हें माप कर दीजी और अच्छा बन जाए लोगों की नजरों में लेक दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय हनुमान जय श्री राम जरू लिखेगा दोस्तों आप शबी के दुखों कांत कर देंगे जो नकाल में प्रेश्यानिया कभी आएंगी नहीं और श्राम और महावली हनुमान ज देखा जा रहा है कि आप जिनके कभी बहुत यदा अपने थे यानि कि दोस्तों आप जिनके बहुत यदा करीब थे जो आपके करीब लोग थे वही आज के जवाने में आपके जान के दुश्वन बन चुके हैं जिया दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि यह वही लोग है जिन के लिए आपने अपने जिवन की शार्श खुशियां उनके उपर निशावर कर दिया था और दोस्टों यही लोग आज आपकी कुशी देखना नहीं शाते जब आप कुश होते हैं तो दोस्टों इनके अंदर जलन महशुच होने लगती है दोसों किशी ने बहुत खुब कहा है कि जूट कहते हैं लोग कि हम शब मिट्टी के बने होते हैं मैं शेक कई अपनों शिवाकिप हूँ जो पत्थर के बने हैं जे दोसों और आपके भी जूनकाल में इस दोरान कुछ ऐसा ही देखनों को मिल रहा है जिया दोसों और यहां आपको एक चीज का ध्यान देना है कि दोसों अब आप अपने जूनकाल में जो भी करेंगे समल कर करें कि दोस्तों अब आपको प्रेशनकाल में शमलना बहुत ज़रूरी हो गया है जिया दोस्तों और दोस्तों जो आप पहले गलतियां करते थे उन्हें अब आपको नहीं दोहराने है यानि कि दोस्तों किसी की मीठी मीठी बातों पर आपको अब बिल्कूल भी नहीं आना है किसी करन काप पहनकर आप शी मी निटी मी दो चार बातें कर लेते हैं और जब आप शी काम निकल जाता है तो unity आपको लात मार देते ही दो सब्सक्राइब करके आप मैं ज़रू बताएं कि जो भी मैं बातें बोल रहा हूं क्या दोस्तों ये आपकी जुनकाल में फिलाल नहीं हो रहा है इसलिए दोस्तों हम आप शिबिक को एक बात बदाना चाहेंगी कि लोग आपके शाथ तरह तरह की बातें करेंगी लोग आपको तरह तरह की शलाही भी देंगी लेकिन दोस्तों आप करें वही जिन में आपका हिर्दय, जिन में आपका दिल और दिमाग शपोर्ट कर रहा हूँ यानि कि दोस्तों सोच शमज कर ही आप खुद से अब निर ले लें जिया दोस्तों, लोगों की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर आपने बहुत यादा गलतियां कर दी है लेकिं दोस्तों हम आप शबी को बताना चाहेंगे कि अब आप अपने जिन काल में या गलतियों को बिलकुल भी ना दोराएं जिया दोस्तों, यानि कि दोस्तों आप शबी जो भी भीशा लेंगे, खुद से ही लेंगे आप किशी लोगों पर विश्वास करना अब छोड़ दें कि दोस्तों इशा करके आपने पहले भी दोखा खाया है वगर आपको विश्वास करना ही है तो दोस्तों अपने मेहनत पर करें अपने परिश्रम पर भरोशा रखें दोस्तों अपने इश्वर पर अपने भगवान पर भगवान शुन्देव पर यकीन करें दोस्तों आपके करमों का अफ़ल भगवान शुन्देव अवशी देंगे दोस्तों आपको शुपलता भी अवश मिलेगी दोस्तों किसी ने शही कहा है कि जिसकी फित्रत हमेशा बदल नहीं जहां पर शवाल भी आपका होगा और जबाब भी आपकी होगे इसके शादी दोस्तों खुद पर थोड़ी वफा कीजिए और जो आपको दर्द दे उशे दफा कीजिए आप अपने उपर जितना होश के फोकस रखें ध्यान रखें कि दोस्तों कई बार आप लोग दु जावन चुड़ाते हैं बहुत जहरा ग्हाव सोते हैं इसलिए दोसों में आप शिव STOPित से आप एक ठ़ा ना रखें 10 अपने आपको आगे बढ़ाएं मेहनत करें सच्छे दिल से पर इस्रम करें दोसों और इशुबर परचीं-ससी आप यकीन रखते हैं श्यकवरें लु लेगी जिया दोस्तों आपको बता दें कि पिछले कुष आलों से इस राशी के जो लोग हैं जो आपके जोनद में सबसे ज़्यादा पैशान है जैंकर दोस्तों ब्रमाण में विश्ट में हुष एकुीद में से आपकी ही एक राशी एक लुटा ऐशी है जिनके पिछले कुशवर्ष बहुत दुखत करिए और शाया दोसों बहुत का शामना भी आपने किये है यह में दोस्तों आप लोग को बताना चाहेंगी दोसुँ यह में जो की गरहों की पस्तीप है वह दर्शा रही है आज रात को 12 बज़े से आपके उपर कुछ करने वाले हैं योग कें तो दोस्तों आपकी जौनकाल्मी शंकट आने वाली है Alejandra दोसों, परिँदू दोसों इस बार जो आपके उपर संकट आने वाले हैं, जो मुशूपिते आने वाली है, इन्हें में आपकी ही गलतिया छुपी हुई दिख रही है, जैं दोसों आपको बताना चाहेंगी, कि दोस्तों आपका नेचर बहुती शीधा होता है बहुती श्रल्शोभाव के आप लोग होते हैं और दोस्तों आपके मन में कोई भी कपट नहीं रहता है दोस्तों कभी किशी को लेकर आप बुरा नहीं सोचते नहीं किसी को निचा गिराने के बारे में सोचते हैं और दोस्त थ зах pensar यह जातकों का लाब पूरा दुनिया उठा रही है और दोसों लोगा आपके भूहलेपन का फाइदा उठा कर अपने ज़ादों में आपको फशा रहे हैं यूंग है दोसं तांतिशि क्रिया में आपको फशा करना पड़ता है तो दोस्तों आपके जोर्म में छुपे कोई तीन एशे लोग हैं जो आज रात बारा बज़े शे जिया दोस्तों पूरा शुन लिजिए आपके ही जीवन काल में रहने वाले तीन लोग जो की आज रात बारा बज़े शे आपको अपने बातों के जादू में फ़शाने वाले हैं यह कहें बातों के शित अंत्रिक किर्या होगी जैसे आप उनके जाल में फ़शने वाले हैं और दोस्तों इस बार कोई बड़ी मुश्वबत आपके शराज सकती है तो दोस्तों इसमें आपको इतना ही कहना चाहेंगे कि दोस्तों आपके राशी के जो भी ना दोराए जे दोसों अभी भी आप इन गलतियों को गांट बांध ले जे दोसों चाहे आप कुछ भी कर लेंगे प्रंतु आपने जीवन में तीन गलतियों को कभी भी भूल कर नहीं करेंगे जे दोसों जब आप इनके बारे में जानेंगे तो दोसों शरुपर्थम आपकी शमझने की भूल जया दोसों इस राशी के जातक शबी को अपना मनते हैं या लोग दोस्तों एकता में विश्वास रखती हैं आप लोग सोचते हैं कि शबी का विकास एक शाथ होना चाहिए दोसों अगर हमारे जिन्द्रगी में मुशिवत आए तो शबी को एक शाथ रहकर जहने चाहिए जया दोसों और वहीं दूसरे लोगों की शोच आपकी विप्रित होती है जया दोसों आपको बता दें आप हमेशा अपने शाथियों का अपने मीत्रों अपने रिष्टेदारों का भला चाहते हैं परिवारों का भला चाहते हैं उनकी मुशिवतों में आप स मुश्युपत आती है तो दोस्तों आप देख्ते हैं कि आपके शाथ कोई भी खड़ा रहने वाला नहीं है दोस्तों शब दुम दबाकर आपके पास ये भाग जाते हैं जे दोस्तों अगर आपको हमारा यह बात सचा लग रहा हो दोस्तों हमें कमेंड करके जरूर जे दोस्तों कि आप कभी अपने जुनकाल में एशे हुए हैं जब आप अपने की गलती को अपने शर ले लिए हैं उनके मुश्यवतों को आपने बांटा है प्रणदु दोस्तों जब आप पर शंकट आया तब दोस्तों शब भाग गए दोस्तों आपको अपने मुश्यवतो और उनकी मदद बिल्कुल ही ना करें आज ये ही आप इनको करना बंद कर दें जिया दोस्तों आप अपने लक्ष तक पहुँच पाएंगे अगर दोस्तों आप गलती करते रहेंगे तो दोस्तों आपका दुख आपको ही मिलेगा किसी और इन्शान को नहीं मिलेगा आपको अपना दुख शोयंग ही जहलना पड़ेगा किसी और को बिल्कुल भी फरक नहीं फड़ने वाला तो दोस्तों आज श्ये आप अपने की सोचें पर दोस्तों आपकी दूसरी गलतियां होती है कि दोस्तों जिस भी वेक्ति से मुलकात करते हैं आप जीवन से जुड़े शबसे बड़े महत्मुन बातों को शेयर कर देते हैं तो दोस्तों यह बात को आपको ध्यान वेरकना चाहिए कि जिस भी इनसान से मिले चाहिए आप से बार बार मिले हो या फिर बहुत सालों के बात एक बार मिलो हो लेकिन दोस्तों आप उनकी नजरों में अच्छा बनने के लिए आप अपने जीवन से जुड़े कुछ भी महत्मुन बातों को बिल्कुल भी शेयर ना करें क्यों दोस्तों ऐसे ही लोग होते हैं जो एक दिन ही भले आप शेयर मिलते हैं लेकिन दोस्तों आपके शबी बातों को जान लेते हैं और फिर आपके उपर में शंकुटों का वाय श्राद जाल बिछाते हैं क्यों दोस्तों आप उनमें फंसते चले जाते हैं जेंदोसों और तिसरी गलती आपके जिवन में यहाँ है कि दोस्तों धन के मामले में किसी परहत से ज़्यादा भरवशाद ना करें क्यों दोस्तों वर्तमान श्मय में पेशा ही सब कुछ है जेंदोसों बात कड़ भी है लेकिन दोस्तों इस बात पर सचाई भी है जिया दोस्तों आपको बता दें कि आज की दौर में पेशों को लेकर किसी का भी नियत बिगड़ सकता है दोस्तों वहीं दोस्तों घरों की आज की जो इस्तिती है वो आप बता रहे है दोस्तों आज रात बारा बजी शी आपके उपर कुछ लोग तांतरिक किरियाई करने वाले हैं यो कहें तो दोस्तों अपने बातों के जाल में आपको फशाने वाले हैं तो दोस्तों इसे लोगों से आपको बचना है जो लोग आपके जोनकाल में आपके पहचान में हैं दोस्तों उनसे आप दूर रहें जो भी लोग आपको यह बातों में फचाना चाहते हैं तो दोस्तों यह व्यक्ति की आप पहचान करें और ढूंड ढूंड कर उनसे अपना शम्मन तोड़ दे जैं दोस्तों और दोस्तों आपको इसकी भनक तक नहीं लगेंगी क्यों दोस्तों आप इन्हें सच्चे मित्र मानते हैं आप एश्य दुस्मनों से पीछा चुटा लेजिए दोस्तों बेश्य के इशाद बात करते हैं कि आखी रिहव्यक्ति कौन है इनके नाम का पहला अक्षर क्या है जो कि दोस्तों आपके जान के पीछे पड़े रहते हैं दोस्तों हम आप शुप को बता दें कि इस वीडियो में आगे हम जो नाम के पहले अक्षर बताने वाले हैं नाम पर यकिन किजिएगा जिन पर दोस्व, आपको बहुत ज्यादा शक रहता हो जो आपको पहले कई बार दोखा दे चुके होंगे या पिर कभी दोखा देने का प्रयाश्च कियोंगे दोस्व, वही आपका शबसे बड़ा शत्रु है दोस्व, नाम को बहुत ही गौश सु Kubernetes P G A M N O A V R L D दोस्तों जो नामके पहले अक्षर है दोस्तों इस नामका व्यक्ति आपके रजीनकाल में है आपके शम्प में है और किसी पर आपको अगा शक हो रहा है तो दोस्तों यही इंशान आपकी रजीनकाल में शबसी बड़ा शत्रू हो शकता है बस दोसों आपको करना क्या है यह वेक्तियों के लिए आपको कुछ महत्पन उपायों को भी करना चाहिए जैंसे आप शेवी को बता दें कि आप अपने जयून काल में हनुमान जी के मंतरी में शनी वार या फिर मंगलवार के दिन एक पान का बीडा लिकर जाएं और दोस्तों महावली हनुमान जी को अर्पित कर दें और वह शमें हनुमान जी अगल करतेर ना करें की शंकट मोचन जय सरी हनुमान जी था हमारी जनकाल की शारी बधाये अब खत्म कर दी यह हडिक में जो भूल हो गई हमें शमा किर्दी जी हमें अपने शरण में लिजिए हे शंकट मोचन किरपा निधान दोस्टों आप उनकाल में या उपाई बहुत ही कारगर्शित होंगी शबी शत्रूश आपको महामली हनुमान जी रक्चा करेंगे और जी उनकाल में कुश्कियां परकार रह